ये देखिए, इसमें आपको आवाज़ आ रही होगी। ये देखिए, बहुत आराम से ये फूट रहे हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मनीषा। स्वागत है आपका cartdue kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी और मैदे के golgappe. ये बहुत ही कम सामान से बनते हैं। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। इसके लिए हमें चाहिए होगा 1 कप सूजी, उसका 1/4 कप मैदा, ऑयल हम लेंगे 25 ml के आसपास और पानी जितना जरूरत होगा उस हिसाब से। सबसे पहले हम इसका एक बनाएंगे डो। एक मिक्सिंग बाउल में सबसे पहले हम डालेंगे सूजी। सूजी हमने बिल्कुल बारीक वाली ली है, अगर आपके पास मोटी है तो इसको आप मिक्सी में एक बार चला लीजिए, पतली हो जाएगी। इसी में मिलाएंगे हम मैदा 1/4 कप और साथ में 25 ml के आसपास ऑयल, और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको पूरा मिक्स करना है, अच्छे से ऑयल इसमें मिक्स हो जाए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक डो तैयार करेंगे। पानी हम थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे, ज़्यादा एक साथ नहीं डालना है। ये देखिए, इस तरह का एक टाइट डो बना के हम इसको तैयार करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। आधे घंटे में सूजी जितना पानी एब्जॉर्ब करेगी उसके बाद ही हम इसको बनाएंगे। आधा घंटा हो गया है, अब इसको देख लेते हैं हम आटे को अपने। ये देखिए, एकदम टाइट डो है। इसको थोड़ा सा हम अच्छे से मलेंगे, बस एक ही बार दो बार करना है इसको। आटा हमें ऐसा हार्ड ही चाहिए होगा। ये देखिए, अब इसका थोड़ा सा पोर्शन हम लेंगे, थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे प्लेटफॉर्म पे और इसको बेलेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब इसके छोटे छोटे सर्कल्स हम कट करेंगे। किसी भी आप सेट कर सकते हैं, कोई भी कटोरी या कुछ भी।
इसको एक प्लेट में निकालते जाएंगे, लेकिन कढ़ाई में हम डायरेक्टली नहीं डालेंगे। जब हम इसको डालेंगे तो थोड़ा सा और इसको बेलेंगे। इसी तरह से मैं थोड़े सारे अपने बना लूंगी। इस तरह से मैंने अपने सारे कट कर लिए हैं। अब तेल भी हमारा गर्म हो गया है, चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तेल हमारा गर्म हो गया है। ये जो हमने कट किए थे इसको बेलन से एक बार बस ऐसे ही चलाएंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा पतला नहीं करना है। और इसको मीडियम फ्लेम पे हम सेकेंगे। गैस तेज नहीं होनी चाहिए, मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको तलेंगे। इसी तरह से बस थोड़ा थोड़ा सा बेल के हम सारे डालेंगे। ये देखिए, ये अपने आप ही फूल जाते हैं सारे। थोड़ा सा इसको प्रेस कर लीजिए अगर आपका नहीं फूलता है तो। देखिए सारे ही अपने आप फूल रहे हैं। 2 मिनट सेकने के बाद ही हम इसको टर्न करेंगे। देखिए सभी बहुत अच्छे से फूल रहे हैं। बस इसी तरह से मैं अपने सारे तलूंगी। थोड़ा सा गोल्डन होने के बाद उसके बाद उसको हम निकालेंगे। इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे ही हमें सेकना है, बिल्कुल तेज गैस पे नहीं सेकेंगे हम इसको। ये देखिए हमारे सारे golgappe बहुत अच्छे से फूले हैं और ये सारे लाल हो गए हैं दोनों साइड से। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए दोनों साइड से ये बहुत अच्छे से गोल्डन हुए हैं। बस इसको हम निकाल लेंगे और इसी तरह से मैं अपने सारे तल के तैयार कर लूंगी। ये सभी golgappe मेरे बनकर तैयार हो गए हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी बने हैं, आप देख सकते हैं सभी फूले हैं 99%। ये देखिए इसमें आपको आवाज आ रही होगी, ये देखिए बहुत आराम से ये फूट रहे हैं, बहुत ही अच्छे ये बने हैं। इस रेसिपी को आप जरूर ट्राई करिए, लेकिन ध्यान रखिए जब भी ये बन जाते हैं उसके बाद आधे घंटे कम से कम इसको नॉर्मल टेम्परेचर पे रहने दें। इसको कूलर के आगे या एसी के आगे नहीं रखें, नहीं तो ये सीम जाते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.